आज के इस वीडियो में हम फेक वर्जिनिटी ब्लड कैप्सूल के बारे में बात करेंगे। कौन सा कैप्सूल सबसे अच्छा होता है, आप कहाँ से मंगवा सकते हो, इसको यूज़ करने का सही तरीका क्या रहता है, किसको नहीं यूज़ करना चाहिए, इन सभी टॉपिक के बारे में वीडियो में विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। इस तरह के बहुत सारे कमेंट्स आए दिन आते रहते हैं कि मैडम मैं कौन सा वर्जिनिटी कैप्सूल यूज़ करूँ, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, मैं कहाँ से मंगवाऊँ, कौन सा सबसे बेस्ट रहता है जिसके साइड इफ़ेक्ट नहीं होते, इस तरह के आए दिन सवाल आते रहते हैं। तो हम बात करते हैं कि आपको वर्जिनिटी कैप्सूल यूज़ क्यों ही करना रहता है या फिर कौन-कौन सी कंडीशन में आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर से इस वीडियो को शेयर करें ताकि उनको भी इस चीज़ का नॉलेज मिल सके। मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था कि फेक वर्जिनिटी ब्लड कैप्सूल क्या होते हैं, इसको इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो मैंने उस वीडियो में बताया था क्लियरली कि आपको फेक वर्जिनिटी वाले ब्लड कैप्सूल बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। पर वो कौन से वाले जो चाइनीज़ प्रोडक्ट आते हैं उनको आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जो इंडियन प्रोडक्ट है आप उनको इस्तेमाल बिल्कुल कर सकते हैं, उनके ऐसे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते। पर जब भी आप उसको परचेस करते हैं तो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन लेना ज़रूरी है, उसके बाद में ही करना है। अब हम बात करें कि वर्जिनिटी कैप्सूल को लड़कियां इतना आ, क्यों प्रेफर करती है या फिर उनको इतनी नीड क्यों रहती है, तो इसके बहुत सारे पर्सनली रीज़न भी रहते हैं। बहुत सारे ऐसे रीज़न रहते हैं कि लड़कियां काफ़ी डरी हुई रहती है या फिर लड़के ये डिमांड करते हैं कि फर्स्ट नाइट में ब्लड आना चाहिए। जो लड़कियां वर्जिन है वो भी डरी हुई रहती है कि कहीं मुझे ब्लड नहीं आया तो ये लोग क्या सोचेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा मिथ है जो कि नहीं करना चाहिए। अगर हम आज की कंडीशन में देखें तो लड़कों की भी दो दो तीन तीन गर्लफ्रेंड्स रहती है, है ना। तो वो लड़के ये डिमांड करते हैं कि भाई मुझे तो बिल्कुल वर्जिन लड़की चाहिए, तो ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं होता है और होता भी है तो आप लोगों को भी थोड़ा मैनेज करके चलना पड़ेगा, है ना। क्योंकि जो आपकी गर्लफ्रेंड हो सकता है उसकी शादी किसी और से हो रही, तो फिर वो वर्जिनिटी कहाँ से दिखाएगी। इसके बाद में जो लड़कियां शुरू से काफ़ी एक्टिव रहती है, साइकिल चलाती है, गेम्स खेलती है, रनिंग करती है या बहुत ज़्यादा हैवी वर्कआउट करती है, तो उनकी हाइमन अपने आप से ब्रेक हो जाती है। तो शादी के दौरान या फर्स्ट नाइट जब आप लोग साथ में रहते हैं तो ब्लड नहीं आता है। और ये आ, कोई ब्लड आना कोई बहुत ज़रूरी नहीं होता है, आ, क्योंकि आ, ये सिर्फ एक मिथ रहता है कि भाई लड़की वर्जिन होगी तभी उसको ब्लड आएगा, ऐसा कुछ नहीं रहता है। लड़की वर्जिन रहती है उसके बाद भी ब्लड नहीं आता है, क्योंकि हाइमन कई बार पहले ही ब्रेक हो जाती है और हाइमन कोई बहुत बड़ी झिल्ली नहीं है जो कि भाई आप उसको अपना आप फटेगी बहुत ज़ोर से और ब्लड आएगा, ऐसा कुछ नहीं होता। तो लड़कियों के मन में एक डर सा रहता है कि मुझे ब्लड नहीं आया फर्स्ट नाइट तो मेरा हस्बैंड क्या सोचेगा या फिर हमारा रिश्ता ख़राब हो जाएगा क्या, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें रहती है जिनको लड़कियों के माइंड में चलती रहती है। इसीलिए वो ये फैसला करती है कि मुझे Blood Capsule इस्तेमाल करना है। तो हम बात करते हैं कि सबसे बेस्ट ब्लड कैप्सूल कौन सा रहता है। तो मैं आपको प्रेफर करूँगी वर्जीनिया केयर का ब्लड कैप्सूल, जो कि प्लांट बेस्ड होता है। उससे आ, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते, काफ़ी अच्छा उसका रिजल्ट रहता है और साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होते, एलर्जी वगैरह नहीं होती है। ये काफ़ी ट्रस्टेड ब्रांड है और कई आ, सारी जो महिला है वो यूज़ भी कर रही है, काफ़ी अच्छे रिव्यू आते हैं। तो आपको अगर इसको बाई करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी पूरी डिटेल रहेगी, आप वहां से जाके लिंक पे क्लिक करके या वहां जो नंबर दिया रहेगा उस नंबर पे कॉल करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हो कि मुझे ये कैप्सूल मंगवाना है, कैसे मंगवाऊँ, कितने का आएगा। इस तरह से आप पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। अब हम बात करें कि आपको इसको उपयोग कैसे करना है या इस्तेमाल कैसे करना है। तो इसको जो इस्तेमाल करने का तरीका रहता है, आपके हैंड को वॉश करना है, हाथ गंदे नहीं होना चाहिए। आप अपने बेड पे लेट जाइए, पैरों को फोल्ड कर लीजिए और इसमें से एक कैप्सूल निकाल करके आपको वेजाइना में ढाई इंच इतना, यानी कि आप मान के चलिए इतना अंदर आपको इंसर्ट करना है, मतलब आप थोड़ा डीप में भी कर सकते हो, पर ऐसा नहीं कि बस आपने इतना ही कर लिया है। जब भी आपका रिलेशन होना है उससे 45 मिनट पहले, मिनिमम 45 मिनट पहले इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। जब आप लोग साथ में रहेंगे, इंटीमेट होंगे या आपका रिलेशन बनेगा तो उसके दौरान ये कैप्सूल फट जाएगा। ये जिलेटिन के कैप्सूल रहते हैं, इनकी जो कवरिंग रहती है वो जिलेटिन की रहती है। तो जैसे हम वेजाइना में इंसर्ट करते हैं इनको, तो वहाँ पे गर्मी बढ़ने लगती है। गर्मी बढ़ने के कारण ये जिलेटिन पिघलने लगता है और जब आप लोग कांटेक्ट में आते हो तो ये ब्रेक हो जाता है। ब्रेक होने के बाद में इसमें से ब्लड जैसा ही मटेरियल आता है, मतलब आ, कोई भी बंदा ये डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकता है कि ये ब्लड आपका ओरिजिनल है या फिर फेक ब्लड है, मतलब फेक वर्जिनिटी वाला ब्लड है। सेम टू सेम अपने ब्लड जैसा ही रहता है। अब यहाँ पे बात आती है कि हमको कितने कैप्सूल इस्तेमाल करना है, तो ओनली वन कैप्सूल ही आपको यूज़ करना है, बहुत ज़्यादा नहीं, नहीं तो बहुत ज़्यादा ब्लड आ जाएगा, उसकी कवरिंग बाहर आ जाएगी। पर अगर आप एक ही आपके लिए सफिशिएंट रहता है, एक ही इससे ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। अब हम बात करें कि इस कैप्सूल को किसको यूज़ नहीं करना है, तो जिन महिलाओं की बॉडी काफ़ी सेंसिटिव है, जिन लोगों के पार्टनर ऐसे है कि भाई उनको ब्लड ना भी आए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो ऐसे लोगों के साथ में नहीं करना चाहिए आपको। आ, बाकी आप यूज़ करना चाहे तो वो आपकी मर्जी है। अगर हम इस कैप्सूल के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो इस कैप्सूल के ऐसे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं देखे गए कि अभी तक कोई भी पेशेंट को कोई प्रॉब्लम हुई हो।
और हम इसको कहाँ से मंगवा सकते हैं, तो ये अमेजोन फ्लिपकार्ट पे भी अवेलेबल है फेक वर्जिनिटी ब्लड कैप्सूल के नाम से, पर उसमें चाइनीज़ प्रोडक्ट रहते हैं तो वो आपको साइड इफ़ेक्ट भी कर सकते हैं, कुछ कह नहीं सकते हैं। प्राइवेट पार्ट में कोई भी ऐसी वैसी चीज़ आपको इंसर्ट नहीं करनी चाहिए। अगर आपको यूज़ करना ही है तो थोड़ी अच्छी ट्रस्टेड चीज़ें ही आपको इस्तेमाल करना चाहिए। आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों के जो भी सवाल के जवाब थे उनको क्लियर कर पाई हूँ। धन्यवाद।